नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका VUSport Preview में। मैं हूं आपका फैंटेसी होस्ट रक्षित और इस वीडियो में हम प्रीव्यू करेंगे Malaysia vs Jordan in the AFC Asian Cup. So दोस्तों, ग्रुप ई का मैच होगा बिटवीन Jordan जो है 87th in the FIFA rankings and Malaysia जो है 130th in the FIFA ranking. So primarily दोस्तों अगर आप देखेंगे इस ग्रुप में फाइट होगी कि सेकंड प्लेस पे कौन फिनिश करेगा and possibly third place as well, because हमें पता है कि कुछ थर्ड प्लेस टीम्स भी क्वालिफाई कर सकती हैं for the round of 16। But clear favourites to win this group is of course South Korea, जहां पे of course stars like Son Heung Min, Hwang and of course Kang In Lee खेलते हैं। सो Jordan के लिए दोस्तों अपने बाकी मैचेस जीतना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से they are the favourites to finish second in the group and मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि वो मलेशिया को इस मैच में हरा देंगे। मेरा prediction for this match is a two nil win for Jordan, maybe more maybe less, but मुझे लगता है Jordan की जो क्वालिटी है that is significantly better than this Malaysian team. So दोस्तों, before we go to the best fantasy combination, आपको बताना चाहूंगा अबाउट Fantasy Akhada. यहां पे दोस्तों आपको लोएस्ट कमीशन मिलेगा among all fantasy apps in the country. So किसी भी अगर ऐप पे आप खेलेंगे और अगर आप Fantasy Akhada में खेलेंगे आपको जो प्रॉफिट मिलेगा वो मैक्सिमम होगा, because Fantasy Akhada जो है वो लोएस्ट कमीशन आपको देगा। सो मेक श्योर आप डाउनलोड करिएगा Fantasy Akhada ऐप, इसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो की डिस्क्रिप्शन में।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada ऐप डाउनलोड करो और जीतो।
सो दोस्तों, let us go and check out the best fantasy combination for this match, Jordan versus Malaysia. आपको पहले बता चुका हूं कि मेरा prediction is a two nil win for Jordan और सॉर्ट ऑफ यही रिफ्लेक्ट करती है हमारी टीम। पहले बात करते हैं हम गोलकीपर सेक्शन से और यहां पे मैंने मलेशियन गोलकीपर को पिक किया है जो है हाजमी। ना इसके ऊपर ज्यादा मेरे पास बोलने के लिए नहीं है। I just feel कि Jordan के आउटफील्ड प्लेयर्स बेटर हैं as compare to the goalkeeper. So मुझे लगता है कि मलेशिया का गोलकीपर वैसे भी आपको ज्यादा सेव्स इस मैच में दे सकता है। चलते हैं डिफेंस पे दोस्तों। यहां पे मैंने तीन जॉर्डनियन डिफेंडर्स को पिक करे हैं, अरब, हदात एंड नासीब। बाय चांस अगर आपको लेट्स से एक डिफेंडर को वाइस कैप्टन करना है आप हदात को कर सकते हैं, because he is the one जो एक विंग बैक के रोल में खेलेंगे और आपको काफी अच्छा असिस्ट पोटेंशियल और चांसेस क्रिएटेड के नंबर्स दे सकते हैं। अरब इनके सेंटर बैक हैं and Naseeb is also a right centre back. ये बेसिकली आपको काफी अच्छे पासिंग पॉइंट्स दे सकते हैं। अगर आप बात करें from a Malaysian perspective, purely from a base points point of view दोस्तों, लॉरेंस इज समवन जो आपको काफी अच्छे पॉइंट्स दे सकते हैं। ये एक विंग बैक खेलते हैं सो आपको थोड़ा बहुत अटैकिंग पोटेंशियल भी देते हैं, बट डिफेंसिवली अगर आप देखें टैकल इंटरसेप्शन वाइज मेरे को लगता है कि मलेशियन टीम में से he is the one to go for.
ना दोस्तों मिडफील्डर सेक्शन पे चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पिक किए हैं दो जॉर्डेनियन प्लेयर्स एंड दो मलेशियन प्लेयर्स। मार्दी को मैंने पिक किया है, डिफरेंशियल पिक है। He is a very interesting player because ये एक्चुअली मलेशियन लीग में खेलते हैं। सो ही समवन जो एक जॉर्डेनियन प्लेयर है, मलेशियन लीग में खेलते हैं और मलेशिया के अगेंस्ट इनका मैच है। ही डेफिनेटली नोज कि मलेशियन जो ओपोनेंट है वो कैसे खेलते हैं। कई सारे प्लेयर्स जो हैं मलेशियन टीम में वो इनके टीममेट्स भी हैं at a club level. So मुझे लगता है he could be a very interesting punt. वैसे भी ही समवन जो काफी अच्छा गोल असिस्ट पोटेंशियल ले सकते हैं, तो वेरी गुड पंट मैं तो कहूंगा मार्दी आपके इस मैच के लिए। उसके बाद रवाबदे को मैंने वाइस कैप्टन किया है। अगर आप चांसेस क्रिएटेड की बात करें, अगर आप असिस्ट पोटेंशियल की बात करें, बेसिकली बेस्ट क्रिएटर है इस Jordan टीम का। ऑल्सो समवन जो काफी शॉट्स और गोल कंट्रीब्यूट करते हैं, इसलिए इनको वाइस कैप्टन किया है। उसके बाद दोस्तों मैंने दो मलेशियन प्लेयर्स को पिक किया है। एक पिक किया है मैंने विल्किन को, ये भी एक ऐसे प्लेयर हैं जो डिफेंसिवली भी ऑपरेट करते हैं और आपको थोड़ा सा पोटेंशियल भी दे सकते हैं अटैक वाइज, because sometimes ये एक विंग बैक विंग बैक के रोल में खेलते हैं। उसके अलावा मैंने आयमान को पिक किया है। ही समवन जो goal scoring wise is good and also defensively is very good. So primarily दोस्तों मलेशिया से मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि बहुत ज्यादा गोल स्कोर करेगी, कर भी, करेगी भी तो कोई ऐसा कोई स्टैंड आउट गोल स्कोरर नहीं है। That is why I feel कि these players जो आपको डिफेंसिव पॉइंट्स दे सकते हैं are very very important for your team. Now दोस्तों before we go to the forward section आपको बताना चाहूंगा about the VUSport app, जहां पे एक बहुत शानदार ऑफर चल रहा है फॉर ओनली टू ट्रिपल नाइन। आपको नेक्स्ट वन ईयर के लिए all cricket and football matches की एआई जनरेटेड फैंटेसी कॉम्बिनेशंस मिलेंगी, फैंटेसी टीम्स मिलेंगी जो एआई को एआई के थ्रू ड्रिवन है, स्टैट्स और डेटा के बेसिस पे आपको दी जाती है और फैंटास्टिक रिकॉर्ड है। अगर आप फुटबॉल टीम्स की बात करेंगे, चाहे ए लीग हो या प्रीमियर लीग हो, मेक श्योर आप इस ऑफर को अवेल करिए, डाउनलोड करिएगा VUSport App, सब्सक्राइब करिए एनुअल ऑफर को ओनली टू ट्रिपल नाइन। लिंक आपको मिल जाएगा VUSport App का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Now let us go to the strikers. यहां पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि नाइमात को मैंने पिक किया है और अल तमारी को मैंने पिक किया है। सीवीसी के बारे में आपको बाद में बताऊंगा, बट मेरे को लगता है ये दोनों सबसे लाइकली गोल स्कोरर्स हैं in this particular match. Naimat is someone जो Jordan के लिए at a national level is a very very good option, a fantastic option. He someone जो one of the highest goal scorers है, इनका shot volume is very very high. He is the one जो कतर लीग में खेलते हैं और उन्होंने काफी गोल्स भी स्कोर करे हैं। सो, मुझे लगता है a good very good experience option for your fantasy team. Al Tamari is someone जो मॉन्टपेलियर के लिए खेलते हैं इन लीग आ फ्रेंच लीग में खेलते हैं। सो ही समवन जिनकी पेडिग्री है, अगर कोई Jordan का प्लेयर है जो फ्रेंच लीग में खेल रहा है that means उनकी पेडिग्री है। So he is also a very very good option, एक मस्ट हैव है। और आगे आपको बताऊंगा कि आप इनको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में भी दे भी सकते हैं। चलिए उसी सेक्शन में चलते हैं। Let us go to the captaincy section. यहां पे दोस्तों आपने देखा है मैंने अल नायमात हो गए, तमारी हो गए एंड ऑफ कोर्स रवाबडे हो गए। सो, आप देख सकते हैं मैंने दो ऑप्शन दिए हैं कैप्टनसी के लिए। Naimat is the safer option. मुझे लगता है कि अगर आपको किसी प्लेयर को कैप्टन करना है, सेफ जाना है, let's say head to head team में आपको अपनी टीम बनानी है तो मे बी नाइमात को ले सकते हैं। अगर आपको लेट्स से एक थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना है, थ्री फोर मेंबर टीम में आपको एक अच्छा कैप्टन पिक चाहिए तो आप अल तमारी को भी दे सकते हैं, बिकॉज ये एक ऐसे प्लेयर हैं जिनके क्लब लेवल पे performances are good, but Jordan के लिए नेशनल लेवल पे इन्होंने अभी तक इतने अच्छे परफॉर्मेंसेज नहीं दिए हैं। डिफरेंशियल कैप्टनसी की अगर बात करें, यहां पे मैंने महमूद मार्दी को दिया है। जैसे मैंने आपको बताया था, he is a Jordanian player जो मलेशियन लीग में खेलते हैं और इनका मैच है मलेशिया के साथ, तो काफी इंटरेस्टिंग है। वैसे भी इनका goal output is very very decent for his national team, so मुझे लगता है कि ही समवन जो आपकी टीम में एक अच्छे डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक हो सकते हैं। उसके अलावा जीएल पिक्स की अगर आप बात करें तो ग्रैंड लीग अगर आपको क्रैक करनी है, सो समवन लाइक एंड्रिक जो एक मलेशियन प्लेयर है, मिडफील्डर है, ही समवन जो मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूं कि मलेशिया इस मैच में गोल स्कोर करेगी, बट अगर करती है, एंड्रिक टाइप का प्लेयर एक काफी अच्छा डिफरेंशियल जीएल पिक हो सकता है आपकी टीम के लिए। इसके अलावा दोस्तों आपको और अगर इनसाइट चाहिए फुटबॉल और क्रिकेट मैचेस का alongside other offers as well, so आप VUSport का टेलीग्राम चैनल को बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। VUSport के टेलीग्राम चैनल का भी आपको लिंक मिल जाएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। सो, दोस्तों, that is it for this video. Wishing you all the best for this match. Stay safe and I will see you soon. Cheers guys.